पाकिस्तानी सेनाओं का सबसे ताकतवर हथियार, जी हां मैं बात कर रहा हूं इनकी वायुसेना, थल सेना और नौसेना, तीनों को मिला ले और इनके सारे हथियारों को आप कंपेयर कर लें तो अभी इससे ज़्यादा ताकतवर हथियार इनकी तीनों सेनाओं में से किसी के भी पास नहीं है और इस हथियार का नाम है F-16 लड़ाकू विमान। जी हां, चौथी पीढ़ी के इस लड़ाकू विमान के मुकाबले पाकिस्तान की तीनों सेनाओं के पास इस क्वालिटी का और इस कैपेबिलिटी का कोई भी हथियार नहीं है। इसीलिए कहा जाता है कि पाकिस्तानी सेनाओं की जान बसती है F-16 में, और चाहे इनके पास खाने को हो या ना हो, ये रेगुलरली अमेरिका को हर साल मिलियंस ऑफ डॉलर देते हैं और अपने इन F-16 को हमेशा मेंटेन करके रखते हैं। और पिछले तीन सालों में तो इनकी वायुसेना के लिए ये बहुत ज़रूरी हो गया है कि ये F-16 को हमेशा टिप टॉप कंडीशन में रखें, क्योंकि इनकी वायुसेना के जो बाकी लड़ाकू विमान हैं वो ज़्यादातर जे F-17 है जो कि चाइनीज़ मेड है, और उनकी क्वालिटी इतनी ज़्यादा घटिया है कि आज की तारीख में पाकिस्तान के पास जितने भी जे F-17 हैं उसमें 60 से 70% ग्राउंडेड है, यानी कि वो उड़ने की स्थिति में ही नहीं है। लेकिन आज मैं आपको इन F-16 की खबरें क्यों बता रहा हूं, तो इसका कारण है, आप अपनी स्क्रीन पर देखिए, पाकिस्तान से और तमाम वर्ल्ड मीडिया से ये खबर निकलकर सामने आ रही है कि पाकिस्तानी वायुसेना के मेजोरिटी ऑफ F-16 लड़ाकू विमान ग्राउंडेड हो चुके हैं, उड़ने की स्थिति में ही नहीं है। और इसका कारण है पिछले कुछ महीनों से मेंटेनेंस ना हो पाना। दरअसल F-16 fighter jet वैसे तो बहुत रिलायबल है, लेकिन कोई भी मशीनरी कितनी भी रिलायबल क्यों ना हो, उसमें कुछ ना कुछ टूट फूट होती ही रहती है। ऐसे में आपको स्पेयर पार्ट चाहिए होती हैं, रेगुलर सर्विसिंग होती है, मेंटेनेंस होती है। लेकिन पिछले कुछ महीनों से पाकिस्तानी वायुसेना अफोर्ड नहीं कर पा रही है अपने इन F-16 को मेंटेन करना। जी हाँ, क्योंकि फंड की इतनी ज़्यादा कमी है और बिना पैसे के अमेरिका कुछ भी नहीं करता। इतना ही नहीं, बताया तो ये भी जा रहा है कि अब पाकिस्तानी वायुसेना के आधे से ज़्यादा F-16 grounded हो चुके हैं, उड़ने की स्थिति में नहीं है। लेकिन बाकी के जो आधे हैं उन्हें पाकिस्तान जानबूझकर नहीं उड़ा रहा, क्योंकि उन्हें लग रहा है कि अगर उड़ाएंगे तो कोई ना कोई टूट फूट होगी ही, मशीनरी है, कुछ ना कुछ हो सकता है। ऐसे में इनके पास पैसे नहीं हैं और इसीलिए ये बाकी के आधे भी नहीं उड़ा रहे कि कहीं इनमें कोई खराबी ना आ जाए। यही कारण है कि इनकी वायुसेना की शक्ति पूरी तरीके से इस समय डेड हो चुकी है, खत्म हो चुकी है कि इनकी वायुसेना की 100 में से करीबन 60 से लेकर पैंसठ फीसद ताकत आती है F-16 लड़ाकू विमानों की फ्लीट से। बाकी की जो है उसमें जे F-17 लड़ाकू विमान 25% तक का रोल निभाते हैं।
ऐसे में जे F-16 और F-16 की फ्लीट पाकिस्तान की वायुसेना की ताकत का 90 परसेंट से ज़्यादा है और आप जानते ही हैं, इनके ज़्यादातर जे F-16 पहले से ही उड़ने की अवस्था में नहीं है। ऐसे में आधी ताकत तो इनकी पहले ही ख़त्म हो गई थी, लेकिन F-16 के ग्राउंडेड होने से इनकी बाकी की ताकत भी हाँ हो चुकी है। लेकिन आपको बता दूँ, इसी के साथ ये हमारा आखिरी मौका है पीओके को वापस लेने का, क्योंकि अब भारतीय वायुसेना के पास पाकिस्तान के मुकाबले ज़्यादा ताकतवर वायुसेना है। पाकिस्तान के ऊपर हमारा एयर डोमिनेंस आ चुका है, क्योंकि हमारे पास S four hundred air defence system है, B M D air defence system है, यानी कि पाकिस्तान अगर एक आध अटैक भी करता है तो हम सस्टेन कर जाएंगे, यहाँ तक कि उनके परमाणु मिसाइलों को भी हम आसानी से तबाह कर सकते हैं। इसके अलावा अटैक करने के लिए हमारे पास शानदार लड़ाकू विमान।
दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल Soch Times को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को भी जरूर फॉलो करें। मैं आपको बता दूं, Soch Times के साथ आप लोग हर दिन एक एक खबर को देखेंगे। यहाँ पे आपको काफ़ी सारे अलग अलग टॉपिक को कवर किया जाता है, जहाँ पे हम पाकिस्तानी मीडिया रिएक्शन, अगर कोई भी इंडिया में घटना घटे उस पे हो, या फिर यहाँ पे इंडिया में कोई घटना घटे तो उसके रिलेटेड भी वीडियो डालते हैं। उसी के साथ साथ हमारे इस चैनल पे आपको कई सारे शो देखने को मिलते हैं, इसमें सोच टाइम बुलेटिन, जहाँ पे पूरे दिन में कोई भी घटना घटता है तो उसको हम प्रॉपर आपको एक्सप्लेन करके समझाएंगे। और उसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं, आपको यहाँ पे सोच टाइम शो देखने को मिलता है जो कि रोज़ आपको शाम को देखने को मिलेगा। उसी के साथ साथ आपको कई सारे जैसे हिस्टोरिकल टॉपिक हो या फिर हो यहाँ पे डेली का सैटरडे लेट नाइट शो, जहाँ पे सोशल मीडिया पे चलने वाले कोई भी ट्रेंडिंग टॉपिक के बारे में बात करेंगे। ये काफ़ी ज़्यादा हमारा जो चैनल है ये वाइब्रेंट होने वाला है, काफ़ी बेहतरीन आपके लिए एक ऑप्शन होगा। तो हमारे चैनल को एक बार जरूर विजिट करेगा। आप ये वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं तो एक बार जरूर सोच टाइम को विजिट करें और सब्सक्राइब करें। इस चैनल को आप सब्सक्राइब करने के बाद मेरे हिसाब से और किसी भी चैनल को आपको सब्सक्राइब करने का जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपको हर एक टॉपिक के रिलेटेड वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो प्लीज़ Soch Times को जरूर सब्सक्राइब करें।